हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल मरीन वर्ल्ड में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि PCS ऑफिसर कैसे बने और इससे जुड़ी सारे जानकारी में आप लोगों को आज की इस वीडियो में दूगा दोस्तों वीडियो मागे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेश्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक इस चानल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो इसे जरू सब्सक्राइब करेंगे और अगर वीडियो अच्छा लगे तो इससे सेर जरू कीजेगा तो चले दोस इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस वीडियो में आप PCS ऑफिसर कैसे बने PCS ऑफिसर बनने के लिए क्या करें इसे रिलेटेड जनकारी आप प्राप्त करेंगे जैसे कि इस वीडियो में आप PCS अधिकारी क्या है PCS अधिकारी कैसे बने इसके लिए एज लिम में दूँगा दोस्तों अगर आप भी PCS अधिकारी बनने की सोच रहे हैं या सरकारी नौकरी में PCS अधिकारी की नौकरी पाना चाहते हैं तो ये वीडियो के बन आपके लिए है इसलिए इस वीडियो को अंतक जरू देखेगा दोस्तों अधिकतर कैंडिडेट सरकारी नौक पाने की ख्वाईस रखते हैं हाला कि सरकारी नौकरी पाना इतना आसान नहीं है इसके लिए काफी कड़ी मेहनत करने के ज़रूत होती है यदि आप अपने लक्षी को प्राप्त करना चाहते हैं तो जुनून के साथ इसके तियारी करनी होगी तब ही आप अपने सपने को सकार कर पाएंगे तो चली दोस्तो अधिक समय न लेते हुए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि PCS अधिकारी क्या है PCS अधिकारी कैसे बने इसके लिए qualifications क्या क्या है इसे related सारे जनकारी में आप लोगों को आज की से व देवा आयोग यानि कि इस्टेट पब्लिक सर्विस कमिशन के दौरा आईजित की जाती है यदि कोई कैंडिडेट इस एक्जाम को सपलता पुरुवक पास कर लेता है तो उन कैंडिडेट्स को अलग-अलग छेत्रों में जाब दी जाती है जैसे कि सब्सक्राइब करना होता है क्योंकि उन्हें दूबारा दूसरे राजी में ट्रांसफर नहीं किया जा सकता है तो आईए जानते हैं कि PCS आफिसर बनने के लिए क्या-क्या योगताए होनी चाहिए दोस्तों PCS आफिसर बनने के लिए कैंडिडेट को किसी भी मानिता प्राप्त कॉलेज या यूनिवरस्टी से ग्रेजियोशन पूरा करना होगा वो भी अच्छे माक से साथ दोस्तों अगर आप PCS आफिसर बनना चाहते हैं तो आपकी उम्र 21 साल से लेकर मैक्सिम 40 साल के बीच होनी चाहिए इसके अलाबा अगर आप SCST या OBC के टेगरी के कैंडिडेट हैं तो आपको सरकार के द्वारा रिजर्ब के टेगरी के कैंडिडेट को नियम के नुसार कुछ छूट दी जाती है दोस्तों PCS आफिसर बनने के लिए आपकी हाइट 165 से 176 सेंडिमीटर होनी चाहिए यनिकी 165 टो 167 सेंडिमीटर होनी चाहिए दोस्तों यदि आप PCS आदिकारी बनना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले किसी भी मानेता प्राप्त कॉलेज या उनिवरस्टी से किसी भी सवेक्ट से ग्रेजियोसन पूरा करना होगा उसके बाद ही आप PCS आदिकारी के लिए अपलाई कर सकते हैं इसके अलाबा आपको बता दे कि राजी लोग से वायो के द्वारा इस एक्जाम को तीन चरनों में बाटा गया है जैसे कि प्रिलिम्स एक्जाम मेंस एक्जाम और इंटर्व्यू के रूप में ये एक्जाम ली जाती है दोस्तो यदी आप PCS आदिकारी बनना चाहते हैं तो आपको राजी लोग से वायोग के द्वारा इस इन तीन चरनों की एक्जाम को आपको अच्छे माक्स साथ क्वालिफाइड करना होगा दोस्तों अगर आप PCS अधिकारी बनने के लिए इन तीन चैनलों में डिवाइड़ेड इस एक्जाम को क्वालिफाई करते हैं तो आपको आपके द्वारा हाइस्ट माक्स के लाने की आधार पर PCS अधिकारी के लिए नुक्त किया जाते हैं दोस्तों यदि आप एक PCS अधिकारी बनना चाहते हैं तो आपको रजी लोग से वाएक के द्वारा एजित तीन चैनलों की एक्जाम से आपको गुजरना पड़ता है पहले आपका प्रिलिम्स होता है अगर आप इस एक्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो इसके बाद में प्रिलिम्स होता है और आखिर में इंटर्व्य होता है दोस्तों अगर आप PCS अधिकारी बनना चाहते हैं तो आपको पहले प्रिलिम्स एक्जाम देनी होगी दोस्तों इस एक्जाम को क्वालिफाई करना होगा दोस्तों प्रिलिम्स एक्जाम के सिलेबस की बात करें तो हर राजी के नुसार इसका सिलेबस अलग-अलग होते है फिर भी जेनरली देखा जाए तो इसमें आपसे जेनरली स्टाडीज साइंस, मैथमेटिक्स, करेंट अफेर्स से सवाल पूछ जाते हैं जोग्रफी, पॉलिटी इन सवे सवेक्ट से आपसे सवाल पूछ जाते हैं और BPC की बात करें तो BPC में आपसे 1.500 सवाल स्वाल करने के लिए आपको मिलते हैं और इस एक्जाम के लिए आपको दो गोंटे का समय मिलते हैं दोस्तो अगर आप इस exam को qualify कर लेते हैं तो आपको आगे मेंस exam के लिए बुला जाते है दोस्तो मेंस exam के लिए बहुत सारे राज्यों में UPC का ही pattern follow किया जाते है जिसमें की आपसे निवंद का paper होता है, हिंदी का paper होता है, जो की compulsory paper होता है अगर आप हिंदी में disqualify हो जाते हैं तो आपका paper जाचा नहीं जाते है और दोस्तो इसके अलावा general studies के 4 paper होते हैं और optional के 2 paper होते हैं और दोस्तो general studies के 4 paper सभी 2200 mark से होते हैं और optional दोनों paper 2200 mark से होते हैं और हिंदी और निबंद डेट डेट सो माकस से होते हैं और बात करीnd B.P.A.C. की तो इसमें B.P.A.C. में जेनरलिस्ट्टीस के दो पेपर होते हैं और बीपे से आब ऑपिस्टेंल का पेपर हटा दिया गया है ऑपिस्टेंल के बदले यहां पर निबंद का पेपर लाए गया है दोस्तो प्रिलिम्स एक्जाम के तुलना में मेंस एक्जाम कठीन होती है जिसे पास करने के लिए आपको कड़ी मेहनत और लगन से पढ़ाई करनी होती है अगर आप इस मेंस एक्जाम को अच्छे माक्स से साथ पास कर लेते हैं तो आपको आगे के इंटर्वियू के लिए बुला जाते है PCS अधिकारी बनने के लिए जैसे ही आप प्रिलिम्स और मेंस एक्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको इंटर्वियू के लिए बुला जाते है और इस interview में candidate का personality test किया जाते है जिसमें bio data और general knowledge से आप से सवाल पूछ जाते है जो के कुल 100 marks का होता है यदि आप इस interview को अच्छे marks से साथ qualify कर लेते हैं तो एक merit list त्यार की जाती है और उस merit list के अनुसार सबसे ज़्यादा marks लाने वाले candidate को PCS अधिकारी के तोर पर newt किया जाते है दोस्तों बात करें PCS exam के त्यारी कैसे करें तो दोस्तों PCS exam के त्यारी के लिए सबसे पहले आपको एक time table set करनी होगी और उस time table के नुसार आपको पढ़ाई करनी होगी दोस्तों PCS exam को पास करनी के लिए candidate को इस्टेट से related geography, history, polity इनका knowledge अच्छा होना चाहिए और दोस्तों आपको latest current affair और international current affair national level का current affair की सद्धिक जनकारी होनी चाहिए इसके लिए आपको daily newspaper पढ़ना चाहिए दोस्तों PCS exam के त्यारी के लिए आपको NCRT के कितावे पढ़ने चाहिए जैसे आप exam में अच्छे marks प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों PCS exam के त्यारी के लिए आपको general knowledge और math subject की अच्छी समझ होनी चाहिए आपको PCS exam के त्यारी के लिए last 2-3 साल के previous year के question paper को इकटा करना चाहिए और उन्हें solve करने की कोजिस करनी चाहिए दोस्तों PCS exam के त्यारी के लिए आप coaching class के भी मदद ले सकते हैं दोस्तों PCS exam के त्यारी के लिए आप अगर अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो internet या YouTube का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों PCS exam की त्यारी के लिए के दोरान आपको आत्म विश्वास और धैरे बनाए रखना होगा क्योंकि ये exam काफी tough exam होती है और कई बार आपका आत्म विश्वास डग मगा सकता है इसलिए आप त्यारी के दोरान धैरे बनाए रखें दोस्तों यदि हम PCS अधिकारी की सेलरी की बात करें तो PCS अधिकारी की सेलरी राजी सरकार के दोरा निर्धारित नियम्य के अनुसार तैकी जाती है जिसके इसके अलावा PCS अधिकारी की सेलरी अलग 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 होती है फिर भी PCS अधिकारी की सेलरी की एक अनुमान के तक 32 रुपय तक मतली होती है इसके साथ ही इन्हें आलिसान मकान और वहां दिया जाते हैं और अन्यस्यू बिदाएं भी इन्हें दी जाती हैं दोस्तों अब सब्सक्राइब लोगों को सब्सक्राइब क्या होता है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि प्रांतिय लोग से वाका जाते हैं दूसरा सवाल है तब ही आप PCS अधिकारी बनने के लिए अपलाई कर पाएंगे तीसरा सवाल है PCS में कौन-कौन सी नौकरिया उपलब्ध होती हैं तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि PCS एक्जाम में सपल होने के बाद कैंडिडेट को हाईयर पोस्ट पर न्यूग किया जाते हैं जिसमें सर्विस के तहत लगभग 56 से अधिक पदाते हैं चौता सवाल है PCS एक्जाम किसके दोरा आईजित की जाती है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि PCS एक्जाम राजी लोकसे वा आयोग यानि कि स्टेट पब्लिक सर्विस के मिसन के दोरा आईजित की जाती है और पांचव सर्विकारी की सेलरी 56,100 रुपए से लेकर 1,32,000 रुपए तक होती है और जैसे जैसे इनका एक्सपिरियंस इस चेतर में बढ़ता जाता है वैसे वैसे इनकी सेलरी भी बढ़ती ही जाती है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आप लोगों को बता है कि PCS आफिसर क पता है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने फ्रेंड के साथ इसे जरू सेर कीजीगा और अगर आप चैनल पे नहीं है तो इसे जरू सब्सक्राइब कीजीगा मिलते हैं अगले वीडियो में किसी याने टॉपिक के साथ तब तके लिए झाल